नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ ITI karne ke bad कौन सी जॉब मिल सकती है, ITI के बाद क्या करें, पूरी जानकारी इस वीडियो में देखें। ITI karne ke bad कौन सी जॉब मिल सकती है आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फिटर से हैं तो कौन सी जॉब मिलेगा, इलेक्ट्रीशियन से हैं तो क्या आपको जॉब मिल सकता है। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। ITI karne ke bad कौन सी जॉब मिल सकती है? ITI karne ke bad जॉब के बहुत से ऑफ़र मिलते हैं। किसी भी कोर्स को करने से पहले हर किसी के मन में ये सवाल रहता है कि इसे करने से आगे कौन-कौन से जॉब कर सकते हैं। तो यदि आपने भी ITI कर लिया है या ITI आप कर रहे हैं या करने के लिए सोच रहे हैं तो आप अपने फील्ड के अलावा जिस भी फील्ड में जॉब करना चाहते हैं या आपको जिसमें रुचि है वही आप ट्रेड लें। जैसे मान लीजिए फिटर है, इलेक्ट्रीशियन है, डीजल मैकेनिक है, कोपा है, तो आपको इसमें से पहले सेलेक्ट करना होता है कोई ट्रेड, उसके हिसाब से आपको जो है जॉब मिलती है। देखिए इंडियन आर्मी, आर्मी के लिए आयु सीमा पदानुसार निर्धारित की जाती है। इसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए छात्र ITI करके अप्लाई कर सकते हैं। आप सोचते होंगे इंडियन आर्मी, आर्मी में ज़रूरी नहीं है कि सिंपल है जो इंटर किए हैं वही जाते हैं, ITI वाले नहीं जाते हैं। ITI के भी होते हैं। देखिए किसमें होता है, स्टोर कीपर टेक्निकल, क्योंकि ITI आपका टेक्निकल कोर्स है तो स्टोर कीपर टेक्निकल में आप जा सकते हैं इंडियन आर्मी में। Soldier technical, soldier nursing assistant, soldier clerk में जा सकते हैं आदि पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। देखिए oil and natural gas corporation limited, ITI करने के बाद आप oil and natural gas corporation limited में फील्ड हेल्पर एवं जूनियर असिस्टेंट की नौकरी कर सकते हैं। इसके लिए आपको योग्यता जो है दसवीं उत्तीर्ण होना आवश्यक है प्लस हेल्पर के लिए, लेकिन आप चाहते हैं असिस्टेंट बनना तो आपको ITI भी चाहिए। ITI karne ke bad इंडियन रेलवे में गेटमैन, देखिए railway track maintainer, signal maintainer आदि की पोस्ट मिलती है आपको ITI करने के बाद। इसके लिए आपको जो है दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए plus ITI। State electricity board, ordnance factories, telecommunication, यानी कि C R P F, N T P C में भी आपको जॉब मिल सकती है। ITI करने के बाद आगे की पढ़ाई भी आप कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि ITI के बाद हम पढ़ाई और आगे करें तो आप कर सकते हैं। ITI करने के बाद यदि आपको अपनी आगे की पढ़ाई भी पूरी करनी है तो आप वह भी कर सकते हैं। यदि आपने ITI से डिप्लोमा किया है तो आपको पहले पॉलिटेक्निक करना होगा, जिसके बाद आप अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। और यदि आपने पॉलिटेक्निक से डिप्लोमा किया है तो आप आगे बीटेक, एमटेक कर सकते हैं, जिसके बाद आपके पास नौकरी के बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन खुल जाते हैं। तो दोस्तों, आपको हम बताएं कि ITI करने के बाद कौन सी जॉब आपको मिल सकती है, आपको हम प्रोसेस बताएं। तो दोस्तों, आप ITI कर सकते हैं, जॉब बहुत सारे मिलते हैं ITI करने के बाद। दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।